सो ही गाइस, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। तो यार आज हम जानने वाले हैं एयरटेल के फिजिकल सिम कार्ड को ई सिम कार्ड में कैसे कन्वर्ट करते हैं। ये है मेरे पास एयरटेल का फिजिकल सिम कार्ड, इसको मैं ई सिम कार्ड में कन्वर्ट करके आपको दिखाने वाला हूँ। इस वीडियो को फॉलो करने के बाद आप दो मिनट के अंदर अपने फिजिकल सिम कार्ड को ई सिम में कन्वर्ट कर पाएंगे। एयरटेल के अलावा अगर आपके पास कोई अदर सिम कार्ड है जैसे कि जियो वगैरह का, तो उसके ऊपर मैंने पहले से वीडियो बना के रखी हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखी है। उस वीडियो को फॉलो करके आप जियो के फिजिकल सिम कार्ड को भी ई सिम कार्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने एयरटेल के फिजिकल सिम कार्ड को फोन के अंदर डाल लेना है। जिस भी फोन के अंदर आप esim को एक्टिवेट करना चाहते हैं उस फोन के अंदर। esim को एक्टिवेट करने से पहले आपको दो बातें ध्यान रखनी है। सबसे पहले आपके उस मोबाइल नंबर पर रिचार्ज होना चाहिए और दूसरी चीज़ कि आपके उस मोबाइल नंबर के साथ में आपकी ईमेल आईडी लिंक होनी चाहिए। अब आपको अपने फ़ोन के अंदर एयरटेल थैंक्स ऐप डाउनलोड कर लेना है। अगर आपके पास आईओएस है यानी कि एप्पल का स्मार्टफोन है कोई, तो ऐप स्टोर के अंदर जाएंगे, एयरटेल थैंक्स लिखेंगे, और अगर आपके पास एंड्रॉयड स्मार्टफोन है तो वहाँ पर प्ले स्टोर के अंदर जाएंगे, एयरटेल थैंक्स लिखेंगे, सर्च करेंगे और इसको डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद आपको इसको ओपन करना है और यहाँ पर जो है आपको रजिस्टर कर लेना है अपने सेम मोबाइल नंबर से जिस मोबाइल नंबर को आप esim में एक्टिवेट करना चाहते हैं। लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको आपका प्लान दिख जाएगा जो भी आपने रिचार्ज कर रखा होगा। लेफ्ट साइड में ऊपर की साइड में प्रोफाइल का आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे आपका नाम आ जाएगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख जाएगा ईमेल आईडी का, यहाँ से आप चेंज भी कर सकते हैं अगर आपकी कोई ईमेल आईडी पुरानी रजिस्टर्ड है। अदरवाइज अगर आपके पास रजिस्टर्ड ही नहीं है तो आप यहाँ पर नई ईमेल आईडी रजिस्टर कर सकते हैं। बैक आ जाना है। बैक आएंगे, यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा अपग्रेड टू esim, इस पर क्लिक करना है। न्यू भी यहाँ पर शो करेगा क्योंकि ये लेटेस्ट ऑप्शन है यहाँ पर आया ऐप के अंदर, और ये सबसे इजी है, सिंपल से स्टेप्स में आपको esim एक्टिवेट करके देगा। ये देखिए एक यहाँ पर वार्निंग शो हो रही है, 24 आवर्स के लिए आपकी एसएमएस सर्विस जो है वो डिसेबल हो जाएगी अगर आप esim एक्टिवेट करते हैं। उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर शो हो रहा है और यहाँ पर पूछ रहा है कि आप कौन से डिवाइस में esim को एक्टिवेट करना चाहते हैं, इसी फ़ोन में या फिर किसी दूसरे में। तो मैं दिस डिवाइस कर देता हूँ। अब ये बोला है इंटर 32 डिजिट EID नंबर। अब EID नंबर कहाँ मिलेगा? आपको बैक आना है, इस ऐप को क्लोज नहीं करना है, मिनिमाइज कर देना है एंड सेटिंग के अंदर आना है। सेटिंग के अंदर आएंगे, अगर आपके पास एंड्रॉयड है तो एंड्रॉयड के अंदर सेम प्रोसेस करेंगे। यहाँ पर अबाउट के अंदर जाएंगे, एंड्रॉयड है तो एंड्रॉयड के अंदर, आईओएस है, आईफोन है तो आईफोन के अंदर, अबाउट के अंदर जाएंगे। यहाँ पर थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर दिख जाएगा EID, इस पर लॉन्ग प्रेस करेंगे और कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद फिर से बैक जाएंगे, एयरटेल ऐप के अंदर जाएंगे, यहाँ पर जो हमें पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर गेट esim वाया OTP पर क्लिक कर देना है। सेम ऐसा एसएमएस आपको भी मिलेगा जहाँ पर बता रहा है कि आपकी esim रिक्वेस्ट हमें मिली है, आपका मोबाइल नंबर ये है। अगर आपके पास eSIM इनेबल्ड डिवाइस है तो आप इस OTP को यूज करके आगे बढ़ें। आपकी एसएमएस सर्विस जो है वो 24 आवर्स के लिए बंद रहेगी for security reason. Banking OTP या फिर अदर कोई भी OTP है वो सारे नहीं आएंगे। OTP यहाँ से कॉपी कर लेना है, OTP डाल के प्रोसीड करेंगे।
अब आपका esim एक्टिवेट हो चुका है। अब आपको करना क्या है, बैक आ जाना है ऐप से। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको वाईफाई कनेक्ट करना है अपने फ़ोन से। किसी भी फ़ोन के हॉटस्पॉट को ऑन करके उससे वाईफाई कनेक्ट कर लेनी है। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको अपना फिजिकल सिम कार्ड जो है वो निकाल देना है। चलिए फटाफट मैं भी फिजिकल सिम कार्ड निकाल देता हूँ। फिजिकल सिम कार्ड निकाल देंगे और ओके करेंगे। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, ध्यान रहे कि वाईफाई से कनेक्ट कर लेना है, इंटरनेट आपके फ़ोन के अंदर चलना चाहिए, वाईफाई से किसी कनेक्ट कर लेना है। अब नोटिफिकेशन पैनल डाउन करेंगे और यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आया होगा, सॉरी मेरे से वो नोटिफिकेशन रिमूव हो गया। अगर गलती से आपसे भी रिमूव हो जाता है तो डरने की ज़रूरत नहीं है, बैक आ जाना है आपको। अब यहाँ पर आपको सेटिंग के अंदर जाना है। सेटिंग के अंदर जाएंगे, मोबाइल सर्विस के अंदर जाएंगे। यहाँ पर दिख रहा है सेटअप मोबाइल सर्विस, इस पर आपको क्लिक करना है। अब आपको सेटअप esim पर क्लिक करना है। थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लगेगा, एक से दो मिनट का। सेटअप कंप्लीट हो चुका है, डन कर देंगे, बैक आ जाएंगे और अभी देख सकते हैं एयरटेल नेटवर्क आ चुका है यहाँ पर और हमारा सिम कार्ड बाहर है, ये देख सकते हैं, और सिम ट्रे भी बाहर है। दोनों चीज़ें मेरे हाथ में यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, लेकिन फ़ोन के अंदर हमारे नेटवर्क आ रहे हैं। तो हमारा esim जो है वो एक्टिवेट हो चुका है। बहुत ही सिंपल से स्टेप्स हैं आपको फॉलो करने हैं। आप दो मिनट के अंदर अपने एयरटेल के फिजिकल सिम कार्ड को esim कन्वर्ट कर सकते हैं इसी तरीके से। सो आई होप कि आप सभी को हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो कर देना लाइक एंड चैनल करना सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो के अंदर, तब तक be safe and be healthy.